नमस्कार दोस्तों, तो आखिरकार आज इंडिया ग्रुप के शानदार पांच सितारा दफ्तर में देश के कुछ चुनिंदा चैनलों के चुनिंदा संपादकों और कुछ चुनिंदा चेहरों की बैठक संपन्न हुई। बैठक का मकसद यह था कि इंडिया गठबंधन ने जिन चेहरों को, जिन चौदह एंकर्स का बहिष्कार किया है, उनके पक्ष में कैसे कोई रणनीति बनाई जाए, कैसे कोई दबाव बनाया जाए और कैसे संपादकों की एक बैठक करके, एंकर्स की बैठक करके कैसे एक प्रस्ताव पारित किया जाए ताकि अपनी एकजुटता भी दिखाएं और विपक्षी दलों पर दबाव भी दिखाएं। इस बैठक के बारे में मैंने कल और आज सुबह के वीडियो में आपको बताया था। बैठक आज तक के न्यूज डायरेक्टर सुप्रिया प्रसाद, जो ब्रॉडकास्ट एडिटर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं, ऐसा एसोसिएशन जिसकी छह साल में कोई बैठक नहीं हुई, और ऐसे अध्यक्ष जिन्होंने छह साल में कोई बैठक नहीं बुलाई, उन्होंने पहली बैठक बुलाई छह साल बाद, और उस बैठक का एजेंडा था कि आगे कब चुनाव, जो कायदे से छह साल में दो बार हो जाने चाहिए थे, और जिन एंकर्स के खिलाफ, जिन एंकर से नाराज विपक्षी गठबंधन ने फैसला किया है कि उनके शोज में, उनके कार्यक्रमों में, उनके इवेंट्स में नहीं जाएंगे, उनके लिए क्या प्रस्ताव पारित हो। तो एक प्रस्ताव पारित हुआ है। वो प्रस्ताव बताने से पहले आपको बता दूं कि कौन-कौन लोग उस बैठक में शामिल हुए हैं, किन-किन चैनलों के, और कौन-कौन नहीं शामिल हुए। स्क्रीन पर आप नाम देखिए जो लोग उस बैठक में शामिल हुए, और विस्तार से समझने के लिए कल रात का और आज सुबह का वीडियो देखें ताकि आपको बैकग्राउंड समझ में आ जाए। सुप्रिया प्रसाद आज तक के न्यूज डायरेक्टर, उन्हीं के दफ्तर में मीटिंग हुई, मौजूदा अध्यक्ष है ब्रॉडकास्ट एडिटर्स एसोसिएशन की, संपादकों की एक संस्था जो 2009 में बनी थी। और इसी वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि वह संस्था बनी कैसे थी। सरकार एक बिल लाने वाली थी और वो बिल या वो कानून न्यूज चैनलों के खिलाफ होता, और उस कानून को रोकने के लिए, सरकार पर दबाव बनाने के लिए संपादकों की एकजुटता हुई और एक संगठन बना, संपादकों का संगठन। लेकिन वो संगठन आज क्यों जुटा और बीच में क्या हुआ, थोड़ा आगे कहानी बताऊंगा कैसे वो संगठन बना। तो बहरहाल सुप्रिया प्रसाद के दफ्तर में, जो प्रेसिडेंट है, उनके दफ्तर में बैठक हुई। सुप्रिया प्रसाद शामिल, बाकी लोग राहुल कंवल इंडिया टुडे ग्रुप के इनपुट हेड हैं, गौरव सावंत इंडिया टुडे ग्रुप के चेहरे हैं जिनका नाम उस लिस्ट में है, चौदह एंकर्स की लिस्ट में, जिन्हें बहिष्कृत किया गया, जिनका बहिष्कार किया है इंडिया गठबंधन के घटक दलों ने। Aamish devagan न्यूज एटीन के एंकर, आर पार जहरीले बहसों के लिए, जहरीली बहसों के लिए कुख्यात एंकर Aamish devagan, जिनके शोज सालों भर सिर्फ नफरत की खाई खोदने के लिए होते हैं या विपक्ष को निशाने पर लेने के लिए होते हैं या मोदी और शाह की राजनीति के पक्ष में होते हैं या चापलूसी के लिए होते हैं। तो Aamish devagan ताजा ताजा अभी सदस्य बने, कल बने और आज बैठक में शामिल हुए। Rubika liyakat Bharat24 के एंकर, इनका भी नाम उस लिस्ट में, बहिष्कार वाली लिस्ट में, और कल ही ये भी सदस्य बनी है। नविका कुमार नवभारत चैनल जो है नवभारत टाइम्स अखबार का, उनकी प्रधान संपादक, इनका भी नाम उस लिस्ट में है, जिस लिस्ट में बहिष्कार जिन चौदह चेहरों का किया गया है उनका नाम है। Sudhirchaudhari आज तक में रोज शो करते हैं, आप जानते हैं कुख्यात एंकर, डीएनए से लेकर व्हाइट कम ब्लैक ज्यादा जैसा शो करते हैं, हर रोज क्या करते हैं, तरह तरह के जिहाद का जिक्र करते हैं, हिंदू मुसलमान उनकी फितरत में है। बहरहाल Sudhirchaudhari उसी बिल्डिंग में है तो आना ही था, उनका भी नाम उस लिस्ट में। संजीव पालीवाल आज तक के सीनियर जर्नलिस्ट हैं। रजनीश आहूजा जी न्यूज के एडिटर हैं। सुकेश रंजन न्यूज 24 के असाइनमेंट एडिटर हैं शायद। सुमित अवस्थी एनडीटीवी में है, कंसल्टेंट हैं, शोज करते हैं, पहले कई चैनलों में रहे, एडिटर भी रहे एबीपी न्यूज और न्यूज 18 के। संजय बराटा सीनियर जर्नलिस्ट हैं, शायद अभी किसी चैनल में नहीं है। अमिताभ सीनियर जर्नलिस्ट हैं, आज तक में सीनियर पोजीशन पर रहे, शायद अभी किसी चैनल में नहीं है। अभी ऐश्वर्य कपूर रिपब्लिक टीवी में है, एंकर हैं और एकदम कुख्यात टाइप की एंकरिंग करते हैं, वैसे ही जैसे आज लोग कर रहे हैं, जिससे सरकार खुश रहे, जिससे आप सनातनी बन जाएं और जिससे विपक्ष को बदनाम करें और जिससे नफरत वाली सांप्रदायिक पत्रकारिता कर पाए। अभिषेक कपूर रिपब्लिक टीवी के मैनेजिंग एडिटर हैं शायद। संत प्रसाद जो एबीपी न्यूज के एडिटर हैं, अभी नए नए सदस्य बने। तो इतने लोग इस बैठक में शामिल हुए जो आज।